तो आप लोग कैसे हैं? आप लोग सारे वीडियोस को देख रहे हैं या नहीं देख रहे हैं? तो हम क्या पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं क्लास टेन के कार्बन एवं उसके यौगिक के। तो इसका मैंने एक सीरीज़ बनाया है और सीरीज़ में बहुत सारे वीडियोस मैं बना चुका हूँ। तो अब हम लोग पढ़ने वाले अपने नेक्स्ट टॉपिक को, और यह नेक्स्ट टॉपिक है कुछ महत्वपूर्ण यौगिक। तो यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण यौगिक में आपको सबसे पहले क्या पढ़ना है? एथेनॉल, और उसके बाद पढ़ना है एथेनोइक एसिड। तो हम लोगों को एथेनॉल में कुछ यहाँ पर उसके भौतिक गुणों को पढ़ना है, कुछ रासायनिक गुणों को पढ़ना है। और यह जो एथेनॉल है इतना इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे एग्जामिनेशन में जरूर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि एथेनॉल क्या है। तो एथेनॉल को मैंने आपको बताया था, इसका आणविक सूत्र जैसे कि आप देख सकते हैं OH यहाँ पर लिख दिया तो ये ऑल हो गया, और यहाँ पर इथेन के लिए दो कार्बन हम लोगों ने लगाया तो ये हो गया एथेनॉल। इसका आणविक सूत्र क्या हो गया? C two H five O H. इस प्रकार से इसका क्या हो गया, ये आणविक सूत्र हो गया। तो यदि एथेनॉल के बारे में हम लोग देखें तो इसका भौतिक गुण को देखें तो उससे बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम में आपको नहीं पूछे जाएंगे, जबकि रासायनिक गुण बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए। तो यदि हम लोग भौतिक गुणों की बात करें तो यह एक रंगहीन पदार्थ होता है, इसका एक विशेष गंध होगा और साथ ही साथ आप देखेंगे कि यह जलने वाला स्वाद प्रोड्यूस करेगा यदि आप इसको जीभ पर लेंगे तब। इसके बाद आप देखेंगे कि यह जल में घुलनशील होता है और साथ ही साथ यह इसका क्वथनांक क्या हो गया, तीन सौ इक्यावन केल्विन होता है और यह उदासीन प्रकृति का होता है। तो ये कुछ बातें जो कि आपको जान लेनी है, इससे एग्जाम में प्रश्न नहीं पूछे जाते। लेकिन कुछ और चीज़ें जो कि मैं आपको बता रहा हूँ कि एथेनॉल तो आपने यहाँ पर देखा, तो क्या आप जानते हैं कि एथेनॉल या इथाइल अल्कोहल इसका क्या नाम हो गया, कॉमन नाम हो गया। तो ये जो इथाइल अल्कोहल है वह कहाँ कहाँ पाया जाता है? तो जो शराब होता है उसमें इथाइल अल्कोहल पाया जाता है। तो जो शराब होता है उसमें इथाइल अल्कोहल कितना परसेंट पाया जाएगा? बहुत कम परसेंटेज, जैसे कि दस परसेंट पाया जाता है या फिर बीस परसेंट, इस प्रकार से उसका परसेंटेज होता है। तो यदि हम लोग हंड्रेड परसेंट इथाइल अल्कोहल का कंजम्पशन करें, यानी कि उसको पी लिया जाए, तो यह बहुत ही हमारे लिए घातक हो सकता है। जबकि शराब में इसकी कुछ मात्रा को हम लोग पीते हैं और उसमें बाकी क्या होता है, जल होता है या फिर अदर चीज़ वहाँ पर होता है। इसी के साथ आपने बहुत सारे सिरप में देखा होगा कि वहाँ अल्कोहल लिखा रहता है, तो बहुत सारे सिरप में जो कि आप जुकाम वाले सिरप सिरप होते हैं उसमें अल्कोहल की कुछ मात्रा मिलाई जाती है। और यही कारण है कि जब उसको पिया जाता है तो आपको थोड़ा-थोड़ा नींद भी आना शुरू हो जाता है। तो ये बहुत सारे मेडिसिन में भी उपयोग होता है, बहुत सारे दवाओं में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो हम लोग को क्या देखना है, हम लोग को मुख्य रूप से इसका केमिकल प्रॉपर्टी देखना है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, रासायनिक गुण। तो एथेनॉल का रासायनिक गुण में हम लोग को क्या करना है, अभिक्रिया के बारे में पढ़ना है। तो सबसे पहला याद करिए, मैंने बताया था ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन मैंने पढ़ाया आपको, ऑक्सीकरण।
तो ऑक्सीकरण में मुख्य रूप से हम लोग को इसी का इथेनॉल का ही ऑक्सीकरण पढ़ना है। तो C two H five O H है, इसका यदि हम लोग ऑक्सीकरण करेंगे तो इससे क्या होगा आपका C ऐसे बना देते हैं C double bond O O H और यहाँ पर एक हम लोग C लिख देते हैं। तो क्या आप बता सकते हैं ये क्या नाम हो गया? ये हो गया इथेनॉल और इससे क्या बन गया? इथेनोइक एसिड। तो सबसे पहला जो अभिक्रिया आपको याद करना है कि इथेनॉल से क्या बन जाता है? इथेनोइक एसिड। कब? जब इसका ऑक्सीकरण किया जाता है तब। और याद होगा आपको इसमें के एम एन ओ फोर का उपयोग किया जाएगा या फिर K two C R two O seven का उपयोग किया जाएगा। अम्लीय और ये क्षारीय होगा, आपको पता है। तो यदि आपको इसको डिटेल में पढ़ना है तो पीछे के वीडियो में मैंने इसको आपको पूरा विस्तृत रूप से पढ़ाया है। तो ये तो पहला हो गया ऑक्सीकरण। तो इससे बहुत बार आपको एग्जामिनेशन में प्रश्न पूछा गया है। और दूसरा अब हम लोग देखते हैं इसका रासायनिक अभिक्रिया। तो दूसरा रासायनिक अभिक्रिया सोडियम के साथ अभिक्रिया। Na को क्या बोलते हैं? सोडियम। तो सोडियम एक धातु होता है, आप जानते हैं। तो सोडियम के साथ अभिक्रिया को अभिक्रिया को हम लोगों को पढ़ना है। तो जब यहाँ पर C two H five O H का सोडियम के साथ अभिक्रिया होगा तो आप देखेंगे यहाँ पर सोडियम इथॉक्साइड का फॉर्मेशन होता है। इसका मतलब C two H five O N A, ये हो गया सोडियम इथॉक्साइड का फॉर्मूला। इसका यहाँ पर निर्माण होगा और साथ ही साथ यहाँ पर हाइड्रोजन गैस निकलेगा। क्या निकलेगा? Hydrogen gas. जब इथाइल अल्कोहल सोडियम के साथ रिएक्ट करेगा तो यहाँ पर क्या बनेगा? सोडियम इथॉक्साइड बनेगा और साथ में हाइड्रोजन गैस निकलेगा। तो C two H five O H जब Na से रिएक्ट करेगा तो क्या बनेगा? C two H five O N A. इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं? Sodium ethoxide. Sodium ethoxide. और साथ में क्या निकलेगा? H2 gas निकलेगा। तो ये आपको याद करके रखना है कि क्या होता है जब, यदि प्रश्न पूछा जाए कि क्या होता है जब सोडियम का अभिक्रिया इथाइल अल्कोहल से कराया जाता है, तो आपको आंसर क्या देना है? सोडियम इथॉक्साइड बनेगा और साथ में क्या निकलेगा? H2 gas निकलेगा। तो इस प्रकार से आप इसको बैलेंस भी कर लीजिएगा बाद में। दूसरा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है वह है निर्जलीकरण। निर्जलीकरण और यह जो निर्जलीकरण है इसको हिंदी में, इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं? डिहाइड्रेशन। तो निर्जलीकरण का क्या मतलब होता है? H2O का निकलना। तो इसमें बहुत सारे प्रश्न आ सकते हैं, एक एक प्रश्न मैं बता रहा हूं। तो सबसे पहला तो प्रश्न आएगा कि इथेनॉल का जब निर्जलीकरण किया जाता है तो क्या होता है, या फिर इथेनॉल का निर्जलीकरण किस प्रकार से किया जाता है, या फिर इथेनॉल का जो निर्जलीकरण करवाया जाता है तो उसमें कौन सा केमिकल का, कौन सा रसायन का उपयोग किया जाता है। तो इथेनॉल का जो निर्जलीकरण होता है वह H2SO4 यानी कि हाइड्रोजन सल्फेट की उपस्थिति में होता है और ये 443 केल्विन पर होता है, ये आपको याद रखना है। तो निर्जलीकरण का मैंने क्या अर्थ बताया? H2O का हटना, वहां से H2O हटेगा। तो यदि मैं इसको इस प्रकार से दिखा दूं आपको, C, C और ये हो गया OH, यहाँ पर H आप लगा देंगे तो ये क्या हो गया? इथेनॉल हो गया। और इथेनॉल से H2O को आप यहाँ पर इस प्रकार से हटा देंगे तो यहाँ पर यदि इथेनॉल में से H2O को हम लोग हटा देंगे तो ये क्या बन जाएगा? C डबल बॉन्ड C, यहाँ पर H और यहाँ पर H, इस प्रकार से बन जाएगा। और इसे हम लोग क्या बोलेंगे? इथीन बोलेंगे। और साथ में क्या निकलेगा? H2O यहाँ पर निकलेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर H2O निकल रहा है, इसलिए हम लोग इसको क्या बोलेंगे? निर्जलीकरण। तो ये निर्जलीकरण किसका हो रहा है? इथेनॉल का हो रहा है। और उससे क्या बन रहा है? इथीन। लेकिन यहाँ पर एक खास बात आपको लिखना है, H2SO4 और साथ में ये कॉन्क हो जाएगा, मतलब कंसंट्रेटेड हो जाता है, और 443 के केल्विन यहाँ पर उपयोग होगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर यह अभिक्रिया हो रही है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मैंने बताया तीन चार प्रश्न। अब यहाँ पर जो मैं एक प्रश्न बताया था कि निर्जलीकरण कौन करवा रहा है, तो यहाँ पर H2SO4 निर्जलीकरण को करवा रहा है। एक और बात आपको खास ध्यान देना है, ये जो टेम्परेचर है उसको याद रखना है। इस टेम्परेचर को ना ही हम लोगों को कम करना है, ना ही हम लोगों को ज़्यादा करना है। और एक और खास बात, यदि यहाँ से एक प्रश्न आएगा कि इथीन बनाने का एक विधि बताइए, तो ये भी इस प्रकार से हम लोग लिख सकते हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है ये सारा चीज़। तो इसमें ये सारे जो प्रश्न है जो कि केमिकल रिएक्शन से संबंधित है वो एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं। और इसके बाद जो हम लोग को पढ़ना है वह पढ़ना है इथेनोइक एसिड या फिर एसिटिक एसिड का रासायनिक गुणधर्म या फिर भौतिक गुणधर्म एवं रासायनिक गुणधर्म। तो उसको मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ा रहा हूँ।
तो आप हमारे चैनल पर जाइए, इस पूरे सीरीज़ को देखिए और साथ ही साथ आप हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट को देखेंगे। उस प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियोस को मैंने बनाए हैं, तो लगभग बहुत सारे चैप्टर्स के वीडियोस मैं बना चुका हूं और भी आगे वीडियोस बना रहा हूं। तो आपको जो यदि कोई वीडियो देखना है या जिस वीडियो में दिक्कत, जिस चैप्टर में दिक्कत हो रहा है, उस चैप्टर का नाम लिखिए, उस टॉपिक का नाम लिखिए, तो उसके वीडियोस भी मैं आपके लिए बनाऊंगा। तो धीरे-धीरे करके सारे वीडियोस मैं अपलोड करता जा रहा हूं, आप उसे देखते जाइए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।